हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं suji ka cheela। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। suji ka cheela बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है 200 ग्राम दही, आप 200 ग्राम सूजी, 2-3 हरी मिर्च कटी हुई, 2 प्याज कटी हुई, थोड़ा सा कड़ी पत्ता और थोड़ा सा हरा धनिया हमने यहाँ पर लिया है। अब डालते हैं हम सूजी। अब इसमें डालेंगे दही। अब इसको हम धीरे-धीरे मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना दही और सूजी को। दही और सूजी को मिक्स करने के बाद में अब इसमें डालेंगे हम पानी। जो कटोरी हमने सूजी ली थी वही कटोरी हमने पानी लिया है। पानी को एक साथ नहीं डालना है, धीरे-धीरे करके इसको मिक्स करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर। देखिए जिस तरीके से मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। देखिए बैटर हमारा मिक्स हो गया है। अब हम इसको, मैं आपको इसको उठाकर दिखाती हूँ। देखिए ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, ना ज़्यादा पतला करना है। अब इसको हम 40 से 45 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो 40 से 45 मिनट हो चुकी हैं। मैं आपको इसको अब दिखाती हूँ कि ये कैसा हुआ है। देखिए थोड़ा सा थिक हो गया है। अभी इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे बाद में। अभी फ़िलहाल हम डालेंगे इसमें कटी हुई प्याज जो कि काट के रखी हुई थी। अब डालेंगे इसमें कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता डालने के बाद में इसमें डालेंगे हम हरी मिर्ची जो कि हमने काट के रखी है। अब डालेंगे हम इसमें अपना कटा हुआ हरा धनिया जो कि हमने काट के रखा था। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, धीरे-धीरे मिक्स कर लेंगे चारों तरफ से। अब इसमें हम डालेंगे छोटी आधा चम्मच लाल मिर्च। अब नमक, नमक स्वाद अनुसार। अगर आप मिर्ची कम खाना चाहें तो थोड़ी कम डाल लीजिएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए बहुत ही हेल्दी रहता है ये और अच्छा भी बनता है, झटपट बन जाता है। चलिए अब हम इसको, बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अब, अब हम चीला बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने तवा ले लिया है, गैस को ऑन कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा रिफाइंड oil. थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है हमको। इसको तवे पर अच्छी तरह से फैला लेंगे चारों तरफ ऐसे ही। देखिए अब बैटर को हमें बीचों बीच तवे पर डालना है।
इसको ऐसे चमचे से नहीं फैलाना है, बस सिर्फ हमको ऐसे ही बीचों बीच डाल देना है। अगर आपको लगे कहीं से कि हाँ थोड़ा कम है, जैसे कि मैंने ये साइड से डाल दिया है, ऐसे ही आप भी कर लीजिएगा। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इसको चारों तरफ से किनारे से घुमाकर उठाना है। थोड़ा सा देख लेना है एक बार बीच में कि सिका है या नहीं है, साइड से उठाकर। देखिए बड़े ही जल्दी सिक जाता है और गैस को लो रखना है, हाई नहीं करना है हमें। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बड़ा ही अच्छा सिक कर तैयार हो चुका है। देखिए खाने में भी बड़ा tasty लगता है और सभी को ज़्यादातर पसंद आता है। अब आपको मैं इसी तरीके से एक और बनाकर दिखाती हूँ। देखिए आराम से डालिएगा, थोड़ा धीरे से, गैस को स्लो ही रहने देना है, हाई नहीं करना है हमको, नहीं तो हमारा चीला जल जाएगा। जल जाएगा तो वो कड़वा हो जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा फिर। देखिए अब ये हमारा चीला सिक कर तैयार हो चुका है। अब मैं आपको इसको निकाल कर दिखाती हूँ कि कैसा सिका है हमारा चीला। ऊपर हमें इसके दो तीन बूंद रिफाइंड oil डाल लेना है ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। देखिए अभी मैं आपको इसको निकाल कर दिखाती हूँ। किनारियों से पहले चारों तरफ से इसको ऐसे ही हम कर लेंगे, धीरे धीरे, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, धीरे धीरे करेंगे इसको। देखो सिक कर तैयार हो चुका है, बड़ा ही अच्छा कलर आया है। देखिए अभी मैं आपको दूसरी तरफ से पलट कर दिखाती हूँ। देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छा सिक चुका है, बड़ा ही अच्छा लगता है, सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम, बहुत ही tasty होता है। चलिए अब प्लेटिंग करते हैं। देखिए एक एक करके आसान आराम से रख लीजिएगा।
इसे नाश्ते में भी खा सकते हैं और अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। बड़ा ही हेल्दी होता है। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।